Hello students, welcome to my YouTube channel. आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ में खुलेंगे 10 मॉडल डिग्री कॉलेज। ये कॉलेजेस जो खुलेंगे वो पिछड़े जिलों में खुलेगा। क्या फ़ायदे मिलेंगे इसके, देखिए यहाँ आप देख सकते हैं पिछड़े जिलों में रूसा योजना के तहत फैसला। छत्तीसगढ़ में खुलेंगे 10 मॉडल डिग्री कॉलेज। ऐसे 130 मॉडल डिग्री कॉलेज खोलने की मंजूरी मिली है पूरे इंडिया में। सरकार ने बताया कि केंद्र द्वारा प्रायोजित राष्ट्र उच्चतर शिक्षा अभियान यानी कि रूसा योजना के तहत 130 मॉडल डिग्री कॉलेज देश के शैक्षणिक रूप से पिछड़े जिलों में खोलने जाने की मंजूरी दी गई है। ओडिशा के लिए 14 और छत्तीसगढ़ के लिए 10 मॉडल डिग्री कॉलेजों को मंजूरी दी गई है। उन्होंने कहा, पूर्वोत्तर योजना को केंद्र द्वारा प्रायोजित राष्ट्र उच्च शिक्षा अभियान योजना में मिला दिया गया है। रूसा ने शैक्षणिक रूप से पिछड़े जिलों में 130 मॉडल डिग्री कॉलेज खोलने की मंजूरी दी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे 374 पिछड़े जिलों की पहचान हुई है। ये जो पिछड़े जिले हैं ये छत्तीसगढ़ में कहाँ कहाँ हो सकते हैं, जैसे कि आपका बीजापुर में हो सकता है, जगदलपुर में हो सकता है, कोंडागांव में हो सकता है, कांकेर के पास हो सकता है, जशपुर में हो सकता है, कोरिया के पास हो सकता है। तो ऐसे ही जिले होंगे तेरह तेरह जैसे चौदह में यहाँ उड़ीसा में चौदह है और छत्तीसगढ़ में ऐसे दस जिले हैं पिछड़ा जिला, बहुत जो बहुत ही पिछड़े जिले हैं वहाँ पर ऐसे कॉलेजेस खुलेंगे। अब इसके फ़ायदे क्या होंगे? इसके फ़ायदे ये होंगे कि जो पिछड़े ज़िले के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो जो अलग से वहाँ से निकल के पढ़ने आते हैं उनके लिए फ़ायदे ये होंगे कि अब वो अपने ही ज़िले में रह के पास के कॉलेज में पढ़ाई कर सकते हैं। इसमें जब ये पिछड़े ज़िलों में खुल रहा है तो यहाँ पे प्राथमिकता भी S C, S T, O B C को ही दी जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये मॉडर्न कॉलेज होगा। मॉडल कॉलेज का मतलब ये होता है कि इसमें आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही अच्छे होंगे, वाईफाई सिस्टम बेस्ड होगा, नए तरीकों से पढ़ाई की जाएगी। जिस तरीके से अभी आप देख रहे हैं कोरोना का समय चल रहा है, जिस तरीके से आप ये भी जानते हैं कि गांव में इंटरनेट की प्रॉब्लम होती है, ये प्रॉब्लम का भी समाधान वहाँ पे होगा। आपको कॉलेजेस में ही प्रॉपर वाईफाई मिलेगा, प्रॉपर लाइब्रेरी मिलेगी, डिजिटल लाइब्रेरी मिलेगी, जिम, कैफेटेरिया, स्पोर्ट्स सिस्टम सब कुछ वहाँ पे हाईटेक रहेगा। नए उपचार है, नए मॉडल तरीके से वहाँ पे पढ़ाई की जाएगी। तो ऐसे छत्तीसगढ़ में 10 और पूरे इंडिया में 130 ऐसे कॉलेजेस हैं जिसे खोलने की मंजूरी दे दी गई है और ये कॉलेजेस बहुत जल्दी इसका निर्माण कार्य शुरू होगा और बहुत जल्दी ये कॉलेजेस शुरू होंगे। आप मान के चलिए चार से पाँच साल में ऐसे कॉलेजेस की शुरुआत हो सकती है। आप सब जानते हैं पिछड़े जिलों में अभी स्टूडेंट्स एकलव्य और प्रयास जैसे स्कूलों में पढ़ाई करते हैं, वैसी उसी तरीके से ऐसा ये कॉलेजेस भी खुले जाएंगे जहाँ पे S T, S C, O B C और वहीं के जो पास के ज़िले में जो स्टूडेंट्स रहते हैं उनको प्राथमिकता मिलेगी। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो बताया आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियोस के लिए। Thank you so much for watching this video.